Data comparison in assembly. So इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कंपैरिजन CMP instruction की। मेनली ये कंपैरिजन इंस्ट्रक्शन पे ही बेस्ड है। सो, इसका वो क्या इफ़ेक्ट पड़ता है या फिर इसको कैसे यूज़ करते हैं वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Data comparison. So it compares two values and set the bits of flag register accordingly. So जैसे कि हमने पिछली वीडियोस में बात की थी, इसमें हमने प्रॉपरली समझाया था, तो अगर आपको नहीं पता या फिर आपने नहीं अभी देखा अभी तक तो आप पिछली वीडियोस को चेक कर सकते हैं। बट जैसा हमने उसमें बताया था, तो ये क्या करेगा, ये कंपेयर करेगा दो वैल्यूज़ को और उसका जो भी रिजल्ट आएगा उस हिसाब से ये इसको फ्लैग रजिस्टर की जो भी वैल्यू को सेट या अनसेट करना है। सेट का मतलब उसकी बिट को हाई कर देना है, यानी कि वन कर देना है, जो भी साइन बिट को कर देना है, जीरो बिट को कर देना है, ओवरफ्लो, पैरिटी बहुत सारी होती हैं। सो उस हिसाब से कर देता। तो इसका जो वो होता है बेसिक कैसे लिखा जाता है इसका, सो CMP पहले इंस्ट्रक्शन आएगा, फिर ऑपरेंड वन, फिर ऑपरेंड टू, इस तरह से लिखा जाता है। जैसे कि for example C M P come C M P R A X R B X.
CMP operand 1 comma operand 2. It subtract the operand 1 from operand 2, operand 2 minus operand 1, then set the flag register bit accordingly. Means ये जो है ऑपरेंड जो लास्ट में आएगा CMP का दूसरा ऑपरेंड, उसमें से ऑपरेंड वन को माइनस कर देगा और जो रिजल्ट आएगा उसकी जो भी उसके अंदर जो भी उसकी कैटेगरी है, फिर जो भी उसके जिस टाइप का वो होगा उस टाइप के हिसाब से फ्लैग रजिस्टर के बिट को सेट कर देगा। अगर वो निगेटिव हुआ तो यानी कि नेगेटिव साइन बिट को वन कर देगा, इस तरह से। जैसे हम इसमें देख सकते हैं, पहले इसमें आर एक्स में हमने वन डाला, फिर आर बी एक्स में टू, अब हमने कंपेयर किया तो इसका मतलब ये है कि जो लास्ट वाला आर एक्स है उसमें से आर बी एक्स की वैल्यू घट जाएगी उसकी, जैसे आप देख सकते हैं।
सो, इस फोटोज़ में आप फोटो में आप देख सकते हैं ऑफिशियल इंटेल का ये जो डेवलपर मैनुअल है वहाँ से लिया गया है। तो इसमें आपको देख सकते हैं कि इसमें सारे बिट्स को उन्होंने बता रखा है कि कौन सी बिट क्या मतलब है उसका। कुछ वो एक बहुत सारी हैं, जैसे कि carry carry flag, parity flag, auxiliary flag, zero flag, sign flag, trap flag, interrupt flag. तो जैसे ही तो कंपेयर वाला जो क्या करता है वो कुछ कुछ इसमें फ्लैग होते हैं जिनको वो चेंज करता है। जैसे कि कैरी सॉरी कैरी फ्लैग नहीं, ज़ीरो फ्लैग का कर देगा, साइन फ्लैग का कर देगा, इस तरह से कर देगा। तो चल, चलो आगे हम देखते हैं कि कोड में किस तरह से वर्क करेगा ये। तो चलो एक प्रोग्राम स्टार्ट बनाते हैं। Okay, vim con dot s. Okay, so जैसे कि हमें पता है कि कैसे लिखा जाता है, पहले section dot data dot section dot B S S, हम इनका यूज़ नहीं करेंगे, dot section dot T X T हमें टेक्स्ट सेगमेंट टेक्स्ट सेगमेंट में ही लिखना है, तो इसलिए हम वहाँ से ही करेंगे। तो ग्लोबल स्टार्ट ऑन किया, जैसे कि आप सबको पुरानी वीडियोस में सबको पता ही है। ओके, सो हमने मूव क्यू यानी quad bit value twelve word sixty four bit one R X, R X में हमने वन डाल दिया और इसी तरह हमने आर बी एक्स में भी जो है टू डाल दिया।
अब अब क्या हमें हमें बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं करना, हमें इन्हें को कंपेयर करना है। तो हम पहले आर बी एक्स को शुरू में रखेंगे और comma R B R X. So sorry गलत लिखा गया आई थिंक, चलो अभी करते हैं इसको सही। Okay so R B X minus comma R X, यानी कि R B X minus R X हो जाएगा ये। बेसिकली इसका मतलब ये है जे एस यानी कि jump if sign. Jump if sign का मतलब है कि आ, अगर वैल्यू जो आएगी हमारी, वैल्यू अगर हमारी नेगेटिव आएगी, साइन फ्लैग ऑन हो जाएगा अगर उसका, तब जा तो हमारी जो वैल्यू होगी वो आ, हमारा जो इंस्ट्रक्शन पॉइंटर होगा वो जंप कर देगा ग्रेटर लेवल पे। सो, हमने इसमें इसको चेक करने के लिए कर दिया कि जे एस के नीचे हमने आर सी एक्स में सिक्सटी डाला और ग्रेटर के नीचे हमने आर एक्स में फाइव डाला। तो अगर ये डायरेक्ट इसकी वैल्यू फाइव हो जाती है या फिर डायरेक्ट जंप कर जाता है तो हमारी वैल्यू यानी कि हमारा वो सही चला है। ओके तो इसको असेंबल करते हैं। असेंबल किया, ओके अब इसको लिंक करते हैं। ओ स्टार्टिंग पॉइंट, ओ सॉरी हमने इसको ठीक से स्टार्ट को नहीं लिखा, सो हमें इसके अंडरस्कोर लगाना पड़ता है, अदरवाइज़ वो बाय डिफ़ॉल्ट तो वैसे कुछ होगा नहीं, बाय डिफ़ॉल्ट तो एक ही करेगा, बट हमें कर देते हैं कि हमें स्पेसिफिकली बताना है कि यहाँ से हमारा एंट्री पॉइंट है। ओके इसको दोनों को कर दिया। ओके सो अब इसको ऑब्जेक्ट डंप कर के देखते हैं कि हमारा बिल्कुल एग्जैक्टली हमारा असेंबल हुआ है यानी इंस्ट्रक्शन। ओके तो जैसा आप देख सकते हैं सब कुछ हो चुका है। सो ओके तो डिसअसेंबल किया हमने स्टार्ट को और फिर असेंबल किया हमने ग्रेटर को भी असेंबल किया, अब रन कर दिया। ओके सो हम बेसिकली क्या करेंगे, हम देखते हैं कि जो हमारा इंस्ट्रक्शन है ये एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। 90 वाला जो 19 वाला जो है यानी कि move dollar three C comma R C X, यानी ग्रेटर ये जे एस से नीचे वाला हमारा इंस्ट्रक्शन वो नहीं होना चाहिए। अब ये भी देखते हैं, तो हमारी आर एक्स की वैल्यू आ चुकी है, आर बी एक्स की वैल्यू आ चुकी है। अब हम आगे आर सी एक्स जीरो है अभी तक, तो स्टेप आई करते हैं। तो देखो हमारा डायरेक्ट ग्रेटर हो गया बिना इस इंस्ट्रक्शन को आ, इसको एग्जीक्यूट किया 19 वाले को, यानी कि move three C R C X हमारा डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन होगा, यानी कि move five R C X. तो अब आप स्टेप आई करेंगे तो इसको अभी हम चेक करेंगे I R R C X, यानी कि फाइव आ चुका है, यानी कि हमारा वो इंस्ट्रक्शन नहीं हुआ, हमारा डायरेक्ट वाला इंस्ट्रक्शन हुआ, यानी कि हमारा वो प्रोग्राम सही था। Thank you.